अरे योगी जी ट्रैक्टर के आगे से हटिए वरना ट्रैक्टर ऊपर चढ़ा दूंगा। अरे मोदी जी तुम भी टायर के ऊपर बैठ गए। अरे भैया थोड़ा दिमाग रखा करो, अगर टायर के नीचे आ गए तो लेने के देने पड़ जाएंगे हमको, हमारे पास जमानत के लिए भी पैसे नहीं है। अरे समझा करो बात को।
अरे अखिलेश ये जमीन हमारी है, यहाँ तुम्हारा ट्रैक्टर नहीं चलेगा, इस जमीन पे चलेगा तो सिर्फ मोदी योगी का हल बैल चलेगा, समझो बात को। अरे अपना ट्रैक्टर अपना घर लेके जाओ, चलो यहाँ से, वरना तो हमारा बुलडोजर आ गया तो तुम्हारे घर के ऊपर भी चढ़ा देंगे भैया।
अरे अखिलेश योगी जी बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। अरे भाई ये ज़मीन योगी की है, अगर यहाँ तुम्हारा ट्रैक्टर चला दो योगी जी भैया बुलडोजर चला देंगे, इसलिए बात को समझो और अपने घर लेके जाओ। अरे ऐसे कैसे कब्जा करके भाई तुम दूसरे की ज़मीन को अपनी बना सकते हो। लेकिन एक बात मुझे बहुत अच्छी लगी अखिलेश तुम्हारी कि तुम अपना काम खुद कर रहे हो, लेकिन ज़मीन कब्जाने का काम हम नहीं करने देंगे। देखिए भैया मैं एक ही बात कहना चाहता हूँ, अरे योगी जी और मोदी जी तुम खुद तो कुछ करते नहीं हो और अब अखिलेश को भी कुछ करने नहीं दे रहे। अगर वो अपना काम कर रहा है तो उसको करने दो। अरे ये अखिलेश बाबू तुम अपना ट्रैक्टर चला दो, कोई आ जाए आगे पीछे रुकना नहीं।
अरे मोदी चाचा ये ढोलक वोलक बजाना कब से शुरू कर दिया? अरे हमें भी कुछ सुना दीजिए भैया, तुम क्या बजाते हो क्या गाते हो? अरे मोदी जी कुछ सुनाओ हमें, मजा सा आ जाए जो।
अरे अखिलेश हम क्यों सुनाएं तुम्हारे लिए, अरे हम सुनाएंगे तो योगी के लिए सुनाएंगे। क्यों योगी जी सुनोगे तुम कुछ?
अरे मोदी जी बिल्कुल सुनाएंगे। अरे मोदी जी तुम तो सुनाते ही रहते हो चौबीस घंटे, कुछ नया सुनाओ यार। चलो वो सुनाओ आज तुम कच्चा बादाम।
अरे योगी जी ये तुमको कैसा शौक पड़ गया भैया, कच्चा पक्का बादाम सुन रहे हो जो। अरे योगी जी मुझे लग रहा है आजकल गलत रास्ते पे जा रहे हो भैया तुम। अरे वापस उसी रास्ते पर आ जाओ, ये सब बेकार की बातें हैं भैया, बात को मानो जरा मेरी।
अरे नहीं मोदी जी नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। अरे वो गाने में बड़े अच्छे सुर हैं मोदी जी, वो गाना मुझे बड़ा प्यारा लगता है। वो भाई बहुत अच्छा गाना है, इसलिए मेरे कानों को बड़ा ही सुकून पहुंचता है उसको सुनने से। इसलिए मोदी जी मैंने तो फरमाइश कर दी, देख लो मोदी जी अगर तुम सुना सकते हो तो सुनाओ, वरना तो मैं अपने मोबाइल में खुद सुन लूँगा कच्चा बादाम।
अरे राहुल यार तुम विदेश क्यों जाते हो इतना? अरे भैया क्या काम करते हो ऐसा जो हर दसवें दिन पहुंच जाते हो? अरे राहुल भाई मुझे लगता है कोई लौंडियाबाजी का चक्कर है। अरे देखो भैया, अरे मोदी जी ये तुम कैसी बातें करते हो। अरे मोदी जी मुझे भी प्रधानमंत्री बनना है अगली बार। अरे मैं उसी के जुगाड़ में जाता हूँ विदेश, तुमको सब पता नहीं क्या नजर आता है। अरे भैया मुझे भी प्रधानमंत्री बनना है। मोदी जी तुम दो दो बार बन चुके हो, अब छोड़ दो ये गद्दी। ओए होए होए होए, अरे ये कैसी बातें कर रहे हो राहुल जी। अरे मोदी बन चुका है, तुम्हारे सारा खानदान बन चुका है। अरे अब की बार प्रधानमंत्री बनना है तो ये ओवैसी को बनाओ। अरे फिर देखो देश की क्या तरक्की होती है। तुम तो बन चुके हो साहब। क्यों अखिलेश, मैंने सही कहा ना?
अरे चुप करिए ओवैसी जी, ये कैसी बेकार की बातें कर रहे हो। अरे भैया तुम तो मोदी के ही पार्टी के नेता हो, बस नाम अलग रखा है पार्टी का। तुम भी वही काम करते हो जो मोदी करते हैं। ये तुम छोड़ो भैया प्रधानमंत्री और प्रधानमंत्री बनने का सपना, प्रधानमंत्री बनेगा तो अखिलेश यादव।
अरे मोदी चाचा आज क्या सुनाने वाले हो? अरे मोदी जी आज तो ओवैसी को भी अपने साथ लेकर आए हो, अरे क्या इरादा है? अरे जरा सुनाओ तो, हम भी तो सुने भाई मोदी जी क्या सुनाने वाले हैं आज।
अरे अखिलेश पहले तो तुम ये चाचा चाचा कहना बंद करिए। अरे यार तुम्हारी खुद की उम्र चाचे लायक हुई पड़ी है, तुम हमसे चाचा कह रहे हो। अरे हम तो अभी जवान हैं, तुम हमसे चाचा कह रहे हो।
आय हाय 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 हाय, अरे अखिलेश तुम्हारी तो मुंह पर ही बेइज्जती कर दी मोदी जी ने। अरे मोदी जी तो बड़ा तगड़ा डायलॉग मारते हैं भैया। अरे मोदी जी, अरे तुम डायलॉग मार मार के तुम देश चला रहे हो भैया, करते वरते कुछ नहीं हो। अरे मोदी जी कुछ काम वाम भी कर लिया करो, ये ढोलक वोलक का काम छोड़ के। अरे पता नहीं भैया तुम अपने मन मन की बात सुनाते हो, कभी दूसरे के मन की बात भी सुन लिया करो, कभी मन की कभी धन की। अरे भैया दूसरे के हालात भी देख लो, उनका मन और धन सब लुट गया।
अरे ओवैसी जी ये कैसी बातें कर रहे हो? अरे चलो मोदी जी कुछ नहीं करते तो भैया करते तुम भी कुछ नहीं हो। हम जब भी तुमको देखते हैं भैया तुम टीवी पर ही बैठे रहते हो, कभी उस चैनल पर कभी इस चैनल पर। अरे पहले अपने गिरेबां में झांको ओवैसी, जब बात करना आगे। अरे मोदी जी ये नुपुर शर्मा को पार्टी से बाहर क्यों कर दिया भैया? अरे मोदी जी ये क्या कर दिया तुमने, हमें भी तो बताइए मोदी जी माजरा क्या है।
अरे देखिए योगी बाबा, इसमें गलती मेरी नहीं है, इसमें गलती इस नुपुर शर्मा की है। अरे इसने ऐसी बेकार बातें क्यों की किसी धर्म के खिलाफ? अरे किसी को किसी के धर्म के खिलाफ भी कैसी भी बात नहीं करनी चाहिए। अभी मैं ऐसा कानून बनाने जा रहा हूँ, अगर किसी ने भी किसी धर्म के खिलाफ बातें करी, हिंदू हो चाहे मुस्लिम हो, पहले तो उसका पिछवाड़ा सुझाया जाएगा, उसके बाद उसको अंदर करा जाएगा। क्यों राहुल बाबा, सही कहा ना हमने? अरे देखो भैया, अरे मोदी जी तुम बस बातें बड़ी बड़ी करते हो, काम वाम कुछ नहीं करते। अरे तुमने इस औरत को पहले ही क्यों नहीं निकाला? अरे जब और देशों में हमारी बदनामी होने लगी तो मोदी जी जब तुमने इसको अपनी पार्टी से निकाला। मैं तो कहता हूँ मोदी जी ये कानून बहुत पहले बन जाना चाहिए था, लेकिन तुमने बहुत देर कर दी। अगर अब भी ऐसा कानून नहीं बनाया तो बहुत मुश्किल होगी। और मोदी जी सबसे पहले ये टीवी पे एंकर बैठे रहते हैं, इनको लगाम लगाइए। नफरत फैलाने की सबसे बड़ी जिम्मेदार यही है देश में।
बात तो सही है। <laughs>